दोस्तों, इस क्लास के अंदर अभी हम लोग SSC GD 2022 की जो नई वैकेंसी आया है इसी की तैयारी के लिए हम लोग 13 फरवरी 2019 के 3rd Shift के जीके जीएस के जितने भी सवाल पूछे गए हैं उन सभी सवालों को पूरे एक्सप्लेन के साथ हम आप लोगों को पढ़ाने वाले हैं और साथ-साथ में आप लोगों को एक्स्ट्रा फैक्ट भी हम पढ़ाएंगे इस जीके जीएस के सवाल के साथ-साथ में। और दोस्तों, इस क्लास के अंदर आप लोग अंत तक जरूर बने रहिए। आप किसी भी प्रकार की कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं जिसमें जीके जीएस पूछे जाते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए अति आवश्यक हो सकता है, इसलिए अंत तक जुड़े रहिए। दोस्तों, इस क्लास को शुरू करने के पहले आप हमारे YouTube channel SEP by Abhishek Suman YouTube channel पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में ज़रूर बताइए। तो दोस्तों, इस क्लास को शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी हम लोग छब्बीस, क्वेश्चन नंबर 26 से लेके 50 तक के क्वेश्चन को पढ़ने वाले हैं। ये 11 फरवरी 2019 के सवाल को हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 26 में है, मैग्नस कार्लसन निम्नलिखित, निम्नलिखित खेलों में से किसके लिए प्रसिद्ध है? मैग्नस कार्लसन शतरंज खेल के लिए प्रसिद्ध है। शतरंज ऑप्शन नंबर डी में है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। मे-, मैग्नस कार्लसन की रेटिंग अठारह अट्ठाईस सौ बहत्तर, ये भी ध्यान रखिएगा, रेटिंग कितना अठारह अट्ठाईस सौ बहत्तर। मैग्नस कार्लसन को शतरंज ऑस्कर और पीर ज्ञान प्राइज के लिए दिया गया है। इसका पूरा नाम स्वेन मैग्नस अर्वेन कार्लसन है। ये रूस का खिलाड़ी, ये भी ध्यान रखिएगा, मैग्नस कार्लसन किस देश का खिलाड़ी है, तो रूस का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 में है कि निम्नलिखित शब्दों में कौन बैंकिंग क्षेत्र में प्रयोग में नहीं लाया जाता है, कौन? तो ऑप्शन नंबर बी में जो है जीरो आवर, ये बैंकिंग क्षेत्र से संबंधित नहीं है। अगर हम लोग बात कर ले जीरो आवर शब्दावली का प्रयोग भारतीय संसद से संबंधित है। शून्य शून्यकाल संसद के दोनों सदनों में प्रश्नकाल के बाद का समय शून्यकाल होता है। शून्यकाल प्रायः 12 बजे प्रारंभ होता है, इस कारण, कारण शून्यकाल को जीरो आवर के नाम से भी जानते हैं। शून्यकाल में बिना सूचना के अविलंबीय लोक महत्व के विषय उठाए जाते हैं। भारत में शून्यकाल उन्नीस सौ बासठ में संसद में प्रारंभ किया गया। कब से शुरू किया गया? उन्नीस सौ बासठ से शून्यकाल की शुरुआत किया गया भारतीय संसद में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 में है, भारतीय संविधान में दी गई राज्य के नीति निर्देशक तत्व की संकल्पना किस देश से ली गई है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, नीति निर्देशक तत्व ये आयरलैंड के संविधान से अपनाया गया। नीति निर्देशक तत्व भारतीय संविधान के भाग 4 में, ये भी ध्यान रखिएगा, भारतीय संविधान के भाग 4 में नीति निर्देशक तत्व है। और अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद ये 36 से 51 के बीच है। 36 से 51 के बीच में नीति निर्देशक तत्व के प्रावधान का वर्णन है अनुच्छेद 36 से इक्यावन के बीच। भारतीय संविधान में सर्वाधिक भाग भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया। एक क्वेश्चन और ध्यान रखिएगा दोस्तों, भारतीय संविधान में अलग अलग देशों से जो अलग अलग प्रावधान लिया गया, तो इस तरह से कुल कितने देशों से अलग अलग प्रावधान लिया है, तो 10 देशों से। इंपॉर्टेंट है, भारतीय संविधान ने में अलग अलग 10 देशों से अलग अलग प्रावधान लिया। कितने देशों से? इंपॉर्टेंट है, 10 देशों से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, 29 नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा मंत्रालय हर साल संसद में आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत करता है? तो वित्त मंत्रालय हर साल संसद में आर्थिक सर्वेक्षण प्रायः बजट से एक दिन पूर्व वित्त मंत्रालय द्वारा संसद में रखा जाता है। किसके द्वारा? वित्त मंत्रालय। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीस में है, चरक संहिता पुस्तक के अनुसार मानव शरीर में कितनी हड्डियां होती है? चरक संहिता के अनुसार मानव शरीर में 360 हड्डियां होती है। 360 ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही। वैसे अगर हम लोग बात करें चरक संहिता, चरक जो है ये चरक ये कनिष्क के दरबार में दरबारी कवि थे। चरक कनिष्क के दरबारी कवि थे। अगर चरक संहिता आयुर्वेद का प्रसिद्ध पुस्तक है, ध्यान रखिएगा। मानव शरीर में, मानव शरीर में शिशु में, अगर छोटा बच्चा है जिसको शिशु बोलते हैं उसमें 300 अस्थियां होती है। शिशु में 300 अस्थियां होती है, और जबकि वयस्क मानव में 206 अस्थियां होती है। वयस्क मानव में कितना होता है? 206। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 31 है, भारत का प्रायद्वीपीय पठार निम्नलिखित में से किस भूखंड का एक भाग है? तो गोंडवाना लैंड जो है भारतीय, भारत का प्रायद्वीपीय पठार एक भूखंड है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32 में है, रावण सेकिंग माउंट कैलाश नामक प्रसिद्ध चित्रण निम्नलिखित में से किस गुफा में चित्रित किया गया है? रावण का खाई कैलाश पर्वत का चित्रण एलोरा की गुफा में चित्रित किया गया। एलोरा की गुफा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। एलोरा की गुफा औरंगाबाद महाराष्ट्र में, ये भी ध्यान रखिएगा, एलोरा की गुफा कहाँ पर है? औरंगाबाद महाराष्ट्र में। और इसका निर्माण की बात करें दोस्तों, राष्ट्रकूट शासकों ने इसका निर्माण करवाया। किस शासकों ने? राष्ट्रकूट शासक। और शासक का नाम पूछे तो कृष्ण प्रथम, ध्यान रखिएगा किस कृष्ण प्रथम के द्वारा एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण कराया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 33 है, भारतीय संविधान में दिए गए निम्नांकित अनुच्छेदों में कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार प्रदान करता है? राष्ट्रीय आपातकाल राष्ट्रपति के द्वारा किस अनुच्छेद के अंदर लगाया जाता है? राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद नंबर तीन सौ बावन। अगर हम लोग बात करें भारत के अंदर राष्ट्रपा राष्ट्रीय आपातकाल तो तीन प्रकार के होते हैं। एक राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद नंबर तीन सौ बावन, राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद नंबर तीन सौ छप्पन।
और राष्ट्र राष्ट्रपति राष्ट्र वित्तीय आपात वित्तीय आपातकाल अनुच्छेद नंबर 360। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, भारत में राष्ट्र आपातकाल तीन प्रकार के, राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद नंबर तीन सौ बावन, राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद नंबर 356 और वित्तीय आपातकाल अनुच्छेद नंबर 360। भारत में अभी तक तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया। भारत में अभी तक कितने बार राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया? तीन बार। पहली बार जो लगाया गया था उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में भारत और चीन के बीच में युद्ध हुआ था। दूसरी बार में जो आपातकाल लगाया गया 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध हुआ था। तीसरी बार जो आपातकाल लगाया गया 1975 में आंतरिक गड़बड़ी के कारण लगाया गया। तो देश में अभी तक तीन बार आपातकाल लगाया गया है। आपात राष्ट्रीय आपातकाल के समय अनुच्छेद नंबर तीन सौ बावन का प्रयोग किया जाता है। अनुच्छेद नंबर 356 राष्ट्रपति शासन, जब किसी भी राज्य के अंदर सरकार बनने की स्थिति नहीं होती है तो वैसी स्थिति में राष्ट्रपति शासन यानी अनुच्छेद नंबर 356 लगाया जाता है। अभी तक देश में अनुच्छेद नंबर 360 यानी वित्तीय आपातकाल एक बार भी नहीं लगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, तंजौर स्थित बृहदेश्वर मंदिर का मंदिर किस धार्मिक संप्रदाय से संबंधित है? बृहदेश्वर मंदिर तंजौर में नैनार संप्रदाय से संबंधित है। नैनार ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। वैसे हम लोग बात करें दोस्तों, बृहदेश्वर मंदिर ये भगवान शिव से संबंधित है। किस भगवान से? तो भगवान शिव से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। इस मंदिर का निर्माण राजराज प्रथम ने करवाया। तंजौर स्थित बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण राजराज प्रथम ने करवाया है। राजराज प्रथम के द्वारा करवाया गया है। बृहदेश्वर मंदिर को भारतीय वास्तुकला का निचोड़ कहा जाता है। दक्षिण भारत में वैष्णव को अलवार कहा गया। दक्षिण भारत में वैष्णव को क्या कहा गया? अलवार। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखने के पहले एक क्वेश्चन और रह गया, देख लीजिए। दक्षिण भारत में अलवार और नयनार दो प्रकार के भक्त भक्ति संत थे, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देख लेते हैं पैंतीस नंबर। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में है, सामान्य टेलीविजन के रिमोट कंट्रोल द्वारा निम्नलिखित तरंगों में से किस तरंग का उपयोग किया जाता है? अवरक्त तरंगे साधारणतः टीवी रिमोट कंट्रोल में प्रयोग किया जाता है, अवरक्त तरंग। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर डी अवरक्त तरंग तरंग को दूसरा नाम का दूसरा नाम इंफ्रारेड तरंग भी है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अवरक्त तरंगों का जो खोज यानी इंफ्रारेड तरंगों का जो खोज है वो हर्शेल के द्वारा किया गया। हर्शेल, इसको भी ध्यान रखिएगा, हर्शेल, हर्शेल के द्वारा अवरक्त तरंगे यानी अब ये इंफ्रारेड तरंग का खोज किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? ध्यान रखिएगा दोस्तों, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है। 29 अगस्त ऑप्शन नंबर ए। 29 अगस्त को मेजर ध्यानचंद का जन्मदिन है और उन्हीं के नाम पे भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर के नाम से भी जानते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, निम्नलिखित किस भारतीय राज्य में संगाई त्यौहार मनाया जाता है? संगाई त्यौहार मणिपुर के अंदर मनाया जाता है। मणिपुर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगर हम लोग बात कर ले दोस्तों हॉर्नबिल, हॉर्नबिल त्यौहार नागालैंड के अंदर मनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। हॉर्नबिल त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? नागालैंड के अंदर। और ध्यान रखिएगा बियाट, ये बियाट त्यौहार जो है ये मेघालय के अंदर मनाया जाता है। अगर हम लोग बात कर लें दोस्तों, दोस्तों पृथ्वी के देवता और जल के देवता का नाम तमलाडु त्यौहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है। नंबर क्वेश्चन नंबर अड़तीस में है, संघीय बजट 2018 के अनुसार ऑपरेशन ग्रीन के लिए कितनी राशि आवंटित की गई थी? ध्यान रखिएगा दोस्तों 500 करोड़ रुपया जो है ऑपरेशन ग्रीन के लिए ये धनराशि आवंटित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, वसा के पाचन में आहार नाल के अंगों से स्रवित किस रस की महत्वपूर्ण भूमिका होती है? पित्त रस। पित्त रस अग्नाशय जो आहार नाल से स्रवित होता है, जो वसा का पाचन करता है, पित्त रस। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगर हम लोग बात कर रहे हैं पित्त रस का स्रवण कहाँ पर होता है, तो यकृत में। ये भी ध्यान रखिएगा, पित्त रस का जो स्रवण होता है वो कहाँ पर? यकृत में। पित्त का जो पीएच मान होता है ध्यान रखिएगा सेवन पॉइंट सेवन होता है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसलिए क्षारीय है। पित्त क्या है? एक प्रकार का क्षारीय द्रव्य है और इसका पीएच मान सेवन पॉइंट सेवन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, चालीस नंबर क्वेश्चन है, long walk to freedom, long walk to freedom पुस्तक के लेखक कौन है? यानी long to long walk to freedom dash की आत्मकथा है, तो ये नेल्सन मंडेला की आत्मकथा है। Nelson Mandela option number A सही हो जाएगा। नेल्सन मंडेला एएनसी की स्थापना किया, ध्यान रखिएगा। नेल्सन मंडेला 27 वर्ष जेल में रहना पड़ा था, रंग भेद नीति के कारण इनको जेल के अंदर डाला गया था। अंततः उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति चुने गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले क्वेश्चन और जान लीजिए दोस्तों, नेल्सन मंडेला दूसरे गैर भारतीय जिन्हें भारत रत्न दिया गया। अगर हम लोग बात कर लें पहले गैर भारतीय जिनको भारत रत्न दिया गया वो है खान अब्दुल गफ्फार खान जो पाकिस्तान के हैं, और दूसरे व्यक्ति नेल्सन मंडेला है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इकतालीस में है, राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, राज्यसभा के जो पदेन अध्यक्ष होते हैं भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। भारत के उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं। राज्यसभा दोस्तों राज्यसभा जो है एक अस्थायी सदन है। राज्यसभा अस्थायी सदन, ये कभी भी विघटन नहीं होता है। जबकि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्षों का आता है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्षों का है। और भारत में कुल राज्यसभा सीटों की संख्या की बात करें तो 250 है। भारत में राज्यसभा सीटों की कुल संख्या 250 है, जिसमें 12 सीट पर राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है। राष्ट्रपति के द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? 12 सदस्यों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन बयालीस है दोस्तों, निम्नलिखित नदियों में से किसे दक्षिण गंगा कहा जाता है? तो ध्यान रखिएगा गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं। गोदावरी, गोदा, गोदावरी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। ध्यान रखिएगा प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? गोदावरी। इसकी लंबाई की बात करें तो लंबाई दोस्तों चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। लंबाई कितना है? चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। गोदावरी नदी भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है जो भारत में बहती है। भारत में बहने वाली दूसरी सबसे लंबी नदी गोदावरी है। और ध्यान रखिएगा भारत से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी ब्रह्मपुत्र नदी है, जिसकी लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। भारत से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी ब्रह्मपुत्र नदी है, जिसकी लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। अगर हम लोग बात कर लें दक्षिण भारत का गंगा कावेरी नदी को कहा जाता है। दक्षिण भारत का, दक्षिण भारत की गंगा किसे कहते हैं? कावेरी नदी को। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज यह मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और उसे लेकर ही रहूंगा, यह नारा निम्नलिखित में से किसने दिया था? बाल गंगाधर तिलक ने यह नारा दिया था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और उसे हम लेकर रहेंगे। Bal Gangadhar Tilak option number A सही हो जाएगा। होम रूल आंदोलन के दौरान, होम रूल लीग आंदोलन के दौरान 1916 ईस्वी में बाल गंगाधर तिलक ने यह नारा दिया था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार और उसे मैं लेकर रहूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, तटीय प्रदेश उड़ीसा का प्राचीन नाम क्या था? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, तटीय प्रदेश उड़ीसा का प्राचीन नाम कलिंग था। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ये कामरूप जो है ये असम का पुराना नाम है, असम का पुराना नाम कामरूप है। अगर हम लोग कलिंग की बात करें, कलिंग की प्रसिद्ध लड़ाई दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व सम्राट अशोक के द्वारा लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, उपन्यास the God of small thing, the उपन्यास the God of small thing नामक उपन्यास किस देश में प्रेरित है? तो ध्यान रखिएगा the God of small thing पुस्तक भारत देश का धरोहर है, भारत, ऑप्शन नंबर ए सही है। और गॉड ऑफ स्मॉल थिंग पुस्तक के लेखक कौन है? अरुंधति रॉय। ध्यान रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। अरुंधति राय, अरुंधति राय के द्वारा ही the God of small thing पुस्तक की रचना की गई, अरुंधति रॉय। और ये कहाँ पर प्रसिद्ध है? भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छियालीस, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन प्रोटीन का मुख्य स्रोत नहीं है? प्रोटीन का मुख्य स्रोत नहीं है तो ध्यान रखिएगा दोस्तों गेहूं जो है प्रोटीन का स्रोत नहीं, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हम लोग अगर बात करें मानव शरीर में प्रोटीन की मात्रा कितना होता है तो ग्यारह पॉइंट फाइव परसेंट जो है प्रोटीन की मात्रा होता है। मानव शरीर में नहीं, गेहूं में प्रोटीन की मात्रा बिल्कुल ग्यारह पॉइंट फाइव परसेंट होता है। सोयाबीन में सबसे अधिक जो प्रोटीन पाया जाता है सोयाबीन में बयालीस परसेंट, ध्यान रखिएगा सबसे अधिक प्रोटीन किस में पाया जाता है? सोयाबीन में बयालीस परसेंट। सभी प्रोटीन में नाइट्रोजन भी पाया जाता है, ध्यान रखिएगा सभी प्रोटीन में नाइट्रोजन पाया जाता है। गेहूं में प्रोटीन का कितना परसेंट है? ग्यारह पॉइंट फाइव परसेंट दोस्तों। इस तरह से ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमको छांटना पड़ा गेहूं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर कि प्रोटीन की उपस्थिति की जांच के लिए निम्नलिखित में से किस घोल की जरूरत होती है? प्रोटीन की उपस्थिति की जांच के लिए किस घोल की जरूरत होती है? कॉपर सल्फेट और कास्टिक सोडा का घोल, जो ऑप्शन नंबर ए में है तो ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 में है निम्नलिखित कथनों में कौन स्थानीय प्रजातियों का वर्णन करता है? ऑप्शन नंबर सी देखिए, ये वे प्रजातियां जो किसी क्षेत्र विशेष में पाई जाती है वो स्थानीय प्रजाति का वर्णन करता है, जो ऑप्शन नंबर सी में। तो इस तरह से इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं उनचास नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस तिथि को मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है? मानवाधिकार दिवस ये प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है, जो ऑप्शन नंबर ए में है। 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। 10 दिसंबर को यूएनओ मानवाधिकार के रूप में 1948 से मनाते आ रहा है। 1948 से मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाते हुए आ रहा है। अगर हम लोग बात कर ले दोस्तों, 10 नवंबर को राष्ट्रीय परिवहन दिवस मनाया जाता है। 10 नवंबर को राष्ट्रीय परिवहन दिवस। 10 फरवरी को टेडी डे मनाया जाता है। जबकि बात कर ले हम लोग विश्व हिंदी दिवस, तो ये 10 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 50 है, निम्नलिखित जलीय जीवों में से किसमें गिल्स नहीं पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर डी व्हेल में जो है दोस्तों गिल्स नहीं पाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से हम लोग आज तेरह फरवरी दो हज़ार बाईस सॉरी तेरह फरवरी दो हज़ार उन्नीस के SSC GD के 3rd Shift के क्वेश्चन को पूरे डिटेल एक्सप्लेन के साथ हम आप लोगों को पढ़ाने का प्रयास किए हैं। हमें उम्मीद है कि ये क्लास आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा दोस्तों। तो आप, आप हमारे लिए एक अच्छा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिए ताकि हमारी ऊर्जा और भी आगे हो सके और इससे और बेहतर हम वीडियो बनाने का प्रयास करें आप लोगों के लिए। तो दोस्तों आज के क्लास के लिए इतना ही, अगले क्लास में फिर से अगले दिन मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।